1962 में हुए भारत चीन युद्ध के कई किस्से आज भी जीवित हैं। इस युद्ध में जिस तरह भारतीय जवानों ने अपनी शौर्यता का परिचय दिया, वह भारत को हमेशा गर्व की अनुभूति कराता रहेगा। इस युद्ध के दौरान एक पल ऐसा आया था जब चीन ने arunachal pradesh को हथियाने के इरादे से वहां की सीमा पर हमला बोल दिया, मगर उन्हें नहीं पता था कि वहां उनका सामना भारतीय सेना के एक ऐसे जवान से होने वाला था जो उनके लिए काल बनकर बैठा था। वह जवान और कोई नहीं बल्कि राइफलमैन jaswant singh rawat थे। वही जसवंत सिंह जिन्होंने 300 चीनी सैनिकों का अकेले सामना किया और वीरता की एक अनूठी कहानी लिख डाली। सुबह के करीब 5 बजे चीनी सैनिकों ने arunachal pradesh पर कब्जे के इरादे से सेला टॉप के नज़दीक धावा बोल दिया। मौके पर तैनात गढ़वाल राइफल्स की डेल्टा कंपनी ने उनका सामना किया। jaswant singh rawat जी इसी का हिस्सा थे। मौके की नजाकत को देखते हुए जसवंत तुरंत हरकत में आ गए और उन्होंने अपने हथियारों के साथ लड़ाई शुरू कर दी। इस तरह 17 नवंबर 1962 को शुरू हुई लड़ाई अगले 72 घंटों तक लगातार जारी रही। इस बीच जसवंत जी अकेले ही चीनी सैनिकों पर भारी पड़े। उन्होंने अपनी विशेष योजना के तहत अकेले ही करीब 300 से अधिक चीनी सैनिकों को मार गिराया था। वह चीनी सैनिकों को अरुणाचल की सीमा पर रोकने में कामयाब भी हुए, लेकिन उन्हें पीछे नहीं ढकेल सके। कहते हैं लड़ाई के बीच उन्हें पीछे हटने का आदेश दिए गए थे। दरअसल उनकी टुकड़ी के पास मौजूद रसद और गोली बारूद खत्म हो चुके थे। ऐसे में दुश्मन के सामने खड़े होने का मतलब था मौत को गले लगाना। पर जसवंत तो जसवंत थे। उन्होंने इस आदेश को नहीं माना और अपनी आखिरी सांस तक दुश्मन का सामना करते रहे। ऐसा भी नहीं था कि उन्हें दुश्मन की ताकत का अंदाजा नहीं था, पर वह जानते थे कि जंग कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, जीतना नामुमकिन नहीं होता। जसवंत की शौर्य गाथा में सेला और नूरा नाम के दो बहनों का जिक्र भी आता है। कहते हैं कि चीनी सैनिकों से लड़ते हुए जब उनके सारे साथी शहीद हो गए तो उन्होंने तय किया कि वह लड़ाई का तरीका बदलेंगे। इसके लिए उन्होंने नई रणनीति बनाई। उन्होंने दुश्मन को इस बात का भ्रम होने दिया कि भारतीय सैनिक खत्म हो चुके हैं। साथ ही बड़ी चतुराई से बचा हुआ सारा हथियार और गोला बारूद बंकरों में इकट्ठे किए। इसमें सेला और नूरा नाम की बहनों ने उनकी मदद की थी। उन्होंने जसवंत जी के खाने पीने का भी ख्याल रखा था।
जल्द ही जसवंत की तरफ से खामोशी देखकर चीनी सैनिकों को भरोसा हो गया कि भारतीय सैनिक खत्म हो चुके हैं। मसलन वो निडर होकर आगे बढ़ने लगे। जसवंत जी को इसी मौके का इंतजार था। उन्होंने अचानक उन पर गोलियां बरसानी शुरू कर दी। वह अपनी जगह बदल बदल कर उन पर हमला करते थे। वह कुछ इस तरह लड़ रहे थे जैसे मानो एक आदमी नहीं बल्कि कई बटालियन लड़ रही हो। काफी समय तक जसवंत जी यूं ही लड़ते रहे और चीनी सैनिकों पर भारी पड़ते रहे। हालांकि आगे वह चीनी सैनिकों द्वारा टारगेट कर लिए गए। जब जसवंत जी को लगा कि वह पकड़े जाएंगे तो उन्होंने मौत को गले लगा लिया। दावा किया जाता है कि इस जंग में जसवंत जी ने अकेले ही करीब 300 चीनी सैनिकों को मार गिराया था। दिलचस्प बात यह है कि जसवंत जी को शहीद हुए बहुत साल हो गए हैं, लेकिन अरुणाचल के लोग मानते हैं कि वो अभी भी जिंदा है और सीमा पर तैनात है। उनकी मान्यता कितनी मजबूत है, इसको इसी बात से समझा जा सकता है कि लोगों ने उनके याद में जसवंतगढ़ का निर्माण किया है। जसवंतगढ़ में एक ऐसा मकान मौजूद है जिसके बारे में कहा जाता है कि जसवंत जी इसमें रहते हैं। इस मकान में एक बिस्तर रखा हुआ है जिसे पोस्ट पर तैनात सेना के जवान रोज सजाते हैं। उनके जूते नियमित रूप से पॉलिश किए जाते हैं। जसवंत जी एक लौते ऐसे शहीद हैं जिनका शहादत के बाद भी नियमित प्रमोशन जारी है। वर्तमान में वह मेजर जनरल के पद पर है। वैसे जसवंत जी को उनकी बहादुरी के लिए मरणोपरांत महावीर चक्र से बड़े सम्मान से सम्मानित किया गया। शहीद jaswant singh rawat पर 72 hours martyr who never died नाम की एक फिल्म भी बनाई गई। निर्देशक के तौर पर अविनाश ध्यानी जी ने फिल्म में जसवंत सिंह जी की वीरता को बखूबी बयां किया है। इस फिल्म को दर्शकों का खूब प्यार भी मिला था। जसवंत सिंह जी की वास्तविक कहानी चाहे जो भी हो, लेकिन स्थानीय लोग के दिलों में जिस तरह से आज वह जिंदा है, वह तो यही बताता है कि जब तक उनके अमर बाबा जसवंत सिंह जी वहां तैनात है, तब तक दुश्मन उनका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। फिर दुश्मन चाहे कितना भी मजबूत क्यों ना हो। भले ही भारत ने 1962 का युद्ध हार गया था, लेकिन उस युद्ध में ऐसी ऐसी वीरगाथाएं रची गई थी जिसे सुनकर पूरी दुनिया हैरान होती है, तो वहीं हर भारतीय गर्व महसूस करता है, है ना?